इसे बंद करके अब सारा पानी आगे कर दिया है। और दोस्तों इसका ये मेढ़ा है, गन्ने का झुंड इधर आ गया है, इसे उस तरफ करके बांध देंगे अब। बाकी पानी चल रहा है इधर बहुत बढ़िया। ये क्यारा करीब आधे घंटे में उधर तक भर जाएगा। आज हाँ, हवा बिल्कुल बंद है, काफ़ी सख्त मौसम है और मेरा जो मुंह है वो ऐसा हो रहा है। दोस्तों सुबह सुबह घर वालों ने कह दिया था, लेडीज पार्टी ने, कि ये दाढ़ी काटो, सफ़ेद सफ़ेद चमक रही है। भाई मेरे हाथ में तो ये सफ़ेद सफ़ेद कर लियो मैंने जानबूझ के, क्योंकि दोस्तों कुछ तो शौकीन भाई अपने बाल और दाढ़ी जो है हाइड्रोजन लगा के सफ़ेद कर लेते हैं, लेकिन हमें तो हाइड्रोजन के भी पैसे बच गए, हमारे तो अपने आप ही होगी। तो दोस्तों इसलिए यहाँ अब जो है गेहूँ में अपना पत्ती ने रंग जमाना शुरू कर दिया है। देखो यहाँ से दिखाता हूँ आपको बैठ के, ऊपर बैठा हूँ मैं काफ़ी, और ये देखो गेहूँ क्या लाजवाब हो गए हैं। तो दोस्तों यही है कि रात दिन पहरा दे के हमने अपने गेहूं बचाए और काफ़ी कुछ बातें जो है सीखने को मिली। किसी तरह से जो है किसी पशु को भी घायल नहीं करा करंट के तार से, और बहुत ज़्यादा तार के खर्चे से भी बचे। क्योंकि दोस्तों बात पॉइंट यही है कि बैर, किसी चीज़ से बैर एक ऐसी चीज़ है कि इसका कोई अंत नहीं है। थोड़े से विचार यहाँ गेहूँ पे पानी चलाते हुए आए हैं कि आपने देखा होगा, जैसे कोई भी आप पॉइंट ले लो, या चुनाव का ले लो, यहाँ तक कि जिम का ले लो, बॉडी बिल्डिंग कंपटीशन जो होते हैं, और किसी भी स्पोर्ट्स, इसमें सारे स्पोर्ट्स ले लो, और यहाँ तक कि शादी ब्याह जो होते हैं जो सेम कास्ट में और अलग-अलग जातियों में होते हैं, और सारे पॉइंटों को आप ले लो, किसी भी वर्ल्ड लेवल पे ले लो, चाहे कम उस पे ले लो, तो आपको मैं थोड़ा पानी के यहाँ से दूर चलता हूँ, यहाँ थोड़ा डिस्टर्बेंस हो रहा है। अब दोस्तों थोड़ा दूर आ गए हैं तो, क्योंकि दोस्तों यहाँ जो है पानी की भी आवाज़ आ रही है और चकरोड पे भी कोई ना कोई आता जाता रहता है। तो यहाँ अपने कपड़े उपड़े रखे हैं इस पे खूंटे पे, खंबे पे। तो दोस्तों यही है कि धर्म और जाति की जो ये बैर है, जो लड़ाई है, उस पर एक छोटा सा पॉइंट जो है, बिल्कुल छोटा पॉइंट है, लेकिन बहुत ही ज़बरदस्त पॉइंट है, अगर कोई इस पॉइंट पर गौर करे तो। कि आपने देखा होगा कि मेन तो हमारे यहाँ पे जो है जातियों की, धर्म की जो है बैर, जो है लड़ाई चलती है। और इसमें सबसे ज़्यादा जो मेन पे है वो यही है कि वो उस धर्म का हो गया और वो उस धर्म का हो गया। अगर कोई किसी को पैसे कमवा रहा है, बढ़िया बिजनेस चल रहा है, तो बहुत अच्छा भाईचारा है। लेकिन अगर कहीं कोई बात, किसी भी बात से बात बिगड़ जाती है तो उसमें पर धर्म की बात आ जाती है कि वो तो उस धर्म का हो गया, इस धर्म में तो लोग बड़े ख़राब हैं, यो तो धर्म बड़ा गलत है। किसी भी धर्म के बारे में कोई भी आराम से बुरा बोल देगा। तो किसी के बोलने से, पहली बात तो ये है कि किसी के भी बोलने से कोई धर्म बड़ा छोटा या अच्छा बुरा नहीं हो जाता। धर्म एक मन के मानने की बात है कि जैसे आपने देखा होगा कि जैसे नोटों पे जो करेंसी होती है उस पर अगर जो गवर्नमेंट है किसी भी देश की, अगर वो उसे वैलिड, उसकी वैलिडिटी ख़त्म कर दे, जैसे हमारे यहाँ भी नोटबंदी हुई थी, तो आप मन की बात देखो, जो मन होता है कि जिन नोटों के लिए हज़ार और पाँच सौ के नोट जो बंद हुए थे, मैं दोबारा से उस धर्म और जात वाली बात पे आऊँगा, आप ये ना समझे कि मैं बात बदल रहा हूँ, बस मैं एक मन की बात बता रहा हूँ कि जो नोट थे जिनके ऊपर लोग मरने को तैयार थे, लूट डकैती चोरी भी हो रही थी जिनकी, यहाँ तक के बड़े पैमाने पे हथियारों के बल पे बैंक भी लूटे जाते थे, सिर्फ किसके लिए? उन कागज़ के टुकड़ों के लिए कि उनकी वैलिडिटी ख़त्म हुई, किसी ने नाले में फेंक के, किसी ने आग में जला के, किसी ने बकरी के आगे गेर दिए, किसी ने डंगरों के आगे खोर में गेर दिए, टोकरे में धर लिए, कोई बीड़ी बना के पी रहा तम्बाकू भर के, मतलब कहने का यो है कोई उन पर लौट कर रो रहा। तो इतने नाटक पब्लिक ने करे, क्योंकि आज मोबाइल फ़ोन है तो खुराफात सबके <laughs> दिमाग में रहती है, तो सबने जो था फुल मज़ा लिया इस बात का। मतलब मतलब अपना दुख तो बयां करा ही करा, यहाँ तक के बैंकों की लाइन में लगे रहे थोड़े थोड़े पैसे लेके, और मतलब जैसे भी हुआ कि जल्दी जल्दी इस आफत से पीछा छुटाए, हमारा एक रुपया ना गल जा। तो दोस्तों जो मोह माया थी, जो एक शब्द भी है काफ़ी प्राचीन है, मोह माया, तो उस मोह माया से ये बात निकल के आती है कि इंसान को पता है कि तू बहुत गलत बात कर रहा है या तू बहुत अच्छी बात कर रहा है, लेकिन फिर भी मोह माया के चलते या अपने मज़े के चलते या दूसरे को नीचा दिखाना हो, गलत बात करता ही करता है। फिर घूम के फिर के वही बात आती है कि अगर समा, समय बदल रहा है तो ये अच्छे की तरफ क्यों नहीं बदल रहा, ये बुरे की तरफ ही क्यों बदल रहा, जबकि पता है कि बुरे से कुछ हासिल होने वाला नहीं है। आपकी कोई कोई इंसान इतना बुरा काम कर जाता है, इतना गलत काम कर जाता है, चाहे अनजाने में ही कर जाता है कि उनकी कई पीढ़ियों पर से वो बाहर नहीं उतरता। क्योंकि आपने देखा होगा जो माँ बाप की जो प्रॉपर्टी मिलती है अपने बच्चों को मिलती है, तो उनके करे हुए कर्म भी उन बच्चों को ही मिलते हैं, क्योंकि यहीं भोग के यहीं करना है, यहीं भोगना है इस धरती पे। मैं भी जैसे किसी ने बेचारे पिल्ले उठवा के फिकवा दिए थे, तो दोस्तों अगर मैं भी इन्हें यहाँ से मारता पीटता, वैसे मैं अपने मज़े के लिए ना धमकाता भी हूँ, कभी कभी इनके साथ में खेलता हूँ तो क्या है, है भी कर देता हूँ। तो दोस्तों वो चीज़ एक अलग है, वो इनके मेरे बीच की बात है, लेकिन इनके प्रति मेरे मन में क्या भाव है वो आपको वीडियो से पता भी चल गया होगा। तो दोस्तों ऐसी बात नहीं है कि जितनी भी कोशिश है अपनी इनके साथ में चल रही है, तो बात वहीं धर्म पे और जाति पे लाते हैं कि आपने देखा होगा, बहुत बार पॉइंट आपने देखे होंगे कि मामला कुछ भी हो, चाहे छेड़खानी का हो, चाहे रोड पे एक्सीडेंट का हो, चाहे चोरी डकैती का हो, चाहे किसी की हल्की फुल्की नोक झोंक हो या कुछ भी हो, उसे बहुत जल्दी जातीय रूप या धर्म का, धर्म की लड़ाई या जातीय संघर्ष या धार्मिक लड़ाई के रूप में लोगों के सामने लाया जाता है। कैसे लाया जाता है वो आपको पता ही है। तो बात यही गौर करने की है कि आप ये देखो कि धर्म की लड़ाई होगी, फिर धर्म के बाद में चलो एक धर्म ले लेते हैं, जैसे हमारा धर्म हिंदू धर्म है, फिर हिंदू धर्म में भी लड़ाई होगी, भेद हो गया, जाति जितनी है हिंदू धर्म की सारियों में भेद हो गया, पहले धर्मों में भेद हो गया, फिर जातियों में भेद हो गया, बड़ा छोटा होने लगा, फिर इन सब जातियों को छोड़ते हुए एक फिर हम अपनी ले लेते हैं जाति, कि जो हमारी जाति है, हमारा जो धर्म है, कि आरक्षण वाली बात आ जाती है कि बहुत ही गलत पॉइंट चल रहा है बहुत समय से कि जाति के हिसाब से आरक्षण है, जबकि होना चाहिए अमीरी गरीबी के हिसाब से, अमीर गरीब के हिसाब से आरक्षण होना चाहिए देश में, जिससे कि दोस्तों आप कभी गौर करना, अगर कभी उस चीज़ को हल्का फुल्का महसूस ना करा हो तो करके देखना, गरीबी बहुत बुरी चीज़ है।
जब माँ बाप पूरे दिन पूरी रात मेहनत करके भी अपने बच्चे को पैरों में चप्पल नहीं होती ना, वो नंगे पाँव होता है और उसके तन पर कपड़े नहीं होते, उसके पेट में रोटी नहीं होती, तो उनकी आत्मा उन्हें जीते जी मार देती है। उनका इतना बुरा हाल हो जाता है, अपने बच्चे से वो निगाह नहीं मिला पाते। और बच्चा सिर्फ ये चाहता है कि मम्मी पापा मुझे रोटी नहीं चाहिए, मुझे खाना नहीं चाहिए, बस आप मुझे लाड कर लो, मुझे नींद आ रही, मैं थक गया, मुझे सुआ दो। क्योंकि वो पूरे दिन मेहनत मजदूरी पर है बेचारे। तो बच्चा सिर्फ इसी इंतज़ार में था कि एक आध टुकड़ा कुछ आएगा घर में, थोड़ा बहुत आटा आएगा, थोड़ा बहुत सामान आएगा, खाना बनेगा। तो दोस्तों बात वही आ जाती है कि फिर आ जाती है एक जाति पे, धर्म को छोड़ दो, समाज को छोड़ दो, सारी जातियों को भी छोड़ दो अलग अलग, सिर्फ किसी भी एक जाति को ले लो। फिर दोस्तों उस जाति में भी बात आती है बड़े छोटे की, अमीर गरीब की, बुद्धिमान कम बुद्धि की, और पैसे वाले की और गरीब की। तो दोस्तों फिर उनमें आपस में भेद हो जाता है कि गरीब ये ये तो ये बड़े लोग हैं, ये कहाँ हमसे बात कर रहे हैं, या ये बड़े लोग हैं, हमें तो इनके मजदूरी करनी करनी है। कोई कोई ऐसी बात नहीं है, कोई कोई ऐसा भी है कि वो अपने साथ में ही अपने जो परिवार जुड़े हुए हैं उन्हें लेके चल रहा है। वो किसी भी तरह इस जद्दोजहद में है कि ये बेचारे ब्याज के काम में भी ना दबें, इनका घर भी बिकने से बच जा, इनके बच्चे भी पढ़ लें। क्योंकि दोस्तों शिक्षा तो वो हथियार है जिसका वार कभी खाली नहीं जाता, बशर्ते उसे निशाना साध के चलाया जाए। अगर शिक्षा आपने बिल्कुल पूरे दिल से, पूरे मन से शिक्षा ग्रहण की है तो वो एक न एक दिन आपको सफलता प्राप्त करने में सबसे बड़ा योगदान देती है, आपको सफल बनाती है, समाज के सामने भी आपको अमीर बनाती है, क्योंकि अमीरी गरीबी से ही हमेशा नज़रिया है देखा जाता है। तो दोस्तों फिर वही बात आती है कि किसी भी एक जाति में देख लो आप, अमीरी गरीबी का भेद है, काले गोरे का भेद है, बलवान का और कमज़ोर का भेद है। फिर चलो एक जाति में से ये भी छोड़ दो, एक घर में आ जाओ, आप एक घर में ही आ जाओ पॉइंट पे, घटते घटते के दो तीन भाई होगी, उनमें एक भाई जो है बेचारा अपनी मेहनत मजदूरी में खेती बाड़ी में डट गया, मेहनत कर रहा, माँ बाप के साथ लग रहा, अपने और बहन भाई उनने कामयाब कर दिए। तो दोस्तों समाज को तो छोड़ो, उन बहन भाइयों की और माँ बाप की भी आप सोच को देखो। मैं तो हैरान हूँ ये सोच के कि कहीं ब्याह शादी हो या कोई प्रोग्राम हो रहा हो या कहीं बैठक हो रही हो तो माँ बाप भी और बहन भाई भी यही कहते हैं, अगर कोई कामयाबी की भी बात आती है, बन्नू का हमने तो भतेरी कोशिश करी यो ही ना पड़ा।
या को हमने तो बहुत कोशिश करी, हमारी बहन पड़ी नहीं। भाई वो गोबरों में बड़ी रहती, ये तो हिल्ला ही करो जाती। जबकि उन बेवकूफ़ को, उन मूर्खों को, उन अज्ञानियों को, उन भ्रष्ट लोगों को यो नहीं पता है कि तुम्हारी जो तन पर कपड़े आए, जो तुमने जो फीस भरी है, वो तुम्हारे इस भाई ने या इस बहन ने या माँ ने या बाप ने या चाचा ताऊ ने या बाबा दादा ने मेहनत करके तुम्हारी फीस भरी है। तो दोस्तों, ये पॉइंट बहुत गौर होना चाहिए, इस पर बहुत ध्यान रखना चाहिए कि सगे बहन भाइयों में भी भेद होता है बहुत ज़्यादा। तो मुझे ये बात सोच के लगता है बहुत बार कि जो मेहनत कर रहा है, क्योंकि घर वाले जो घर में काम कर रहा है उससे ज़्यादा कठिन काम उसका है जो बाहर जाता है, बाहर घूम रहा है, बाहर काम कर रहा है, बच्चों की भी स्कूल का काम देख रहा है और बाहर भीतर के सारे काम कर रहा है। जिनके घर में जवान बच्चे हैं उनके रिश्तों के लिए भी भाग रहा है, मकान बन रहे हैं तो मटेरियल के लिए भाग रहा है, सेटिंग कर रहा है। यहाँ तक के लोग बात बना देते हैं कि ये नेता तो बहुत लुटेरे होते हैं, ये तो बिल्डर तो बहुत लुटेरे होते हैं। जो ये कहते हैं समाज में, वे पहले नेता और बिल्डर बन के देखो, आप लोगों को पता चल जाएगा कि ये अपने जीवन में कितनी टेंशन कितना झेलते हैं। लेकिन हर किसी का एक पायदान होता है कि वो मेहनत करके उस लेवल तक जाता है या वो किसी लेवल पे है। तो दोस्तों यही बात गौर करने की है कि सगे बहन भाइयों में भी भेद होता है। बिल्कुल सेम वही होता है जो धर्मों के बीच में फ़र्क है, जो जातियों के बीच में फ़र्क है, जो हमारे समाज में एक अमीर गरीब का, एक बुद्धिमान और एक कम पढ़े लिखे का, और एक बलवान और एक कमज़ोर का। जबकि ऊपर वाले ने, आप अगर बहुत गौर से भी पॉइंट को देखोगे कि ऊपर वाले ने कोई फ़र्क नहीं करा किसी को पैदा करने में। आप किसी भी जाति में, किसी भी धर्म में चले जाओ, आपको वहाँ लंबे छोटे, मोटे पतले, गोरे काले और बुद्धिमान कम बुद्धि, जो कह भी देते हैं उनका कम बुद्धि है, जबकि वो कम बुद्धि नहीं होते, वो बेचारे सीधे होते हैं। तो तेज और सीधे और पैसे वाले और गरीब आपको हर जाति में, हर धर्म में मिल जाएंगे, यहाँ तक कि परिवारों में मिल जाएंगे कि कई बहन भाइयों में एक भाई या एक बहन बहुत सफलता प्राप्त कर गया अपने जीवन में और कुछ जो थे थोड़े कम रह गए। लेकिन उन्हें कम जो बता रहे हैं वो मैं, मैं या आप या उनके भाई बहन बता रहे हैं, उन्हें और कोई नहीं बता रहा। समाज नहीं कह रहा उन्हें कुछ भी। समाज सिर्फ अच्छे को अच्छा और गलत को गलत कहता है। समाज किसी से नहीं डरता। समाज ही सबका भगवान है, समाज ही सबका अल्लाह है, समाज ही सबका रब है।
तो समाज का सम्मान करना चाहिए, समाज से डरना भी चाहिए, सामाजिक बद्दुआ कभी नहीं लेनी चाहिए। तो इसलिए आज यही पॉइंट आया यहाँ गेहूँ पे पानी चलाते हुए, तो वो मैंने आपको शेयर कर दिया, बता दिया। तो दोस्तों जो भी आपके विचार हों इस बारे में ज़रूर दें, और कोई भी छोटा मोटा पॉइंट हो उसे कमेंट में ज़रूर बताएं, क्योंकि कमेंट में आपका नाम लिखा रहता है और सभी कमेंट चाहे कोई लिख नहीं रहे, जानबूझ के नहीं लिख रहे, चाहे वो लिखना नहीं चाहते, वो भी अगर आपकी कमेंट आपके नाम से पढ़ते हैं तो उनके अंदर से भी एक अच्छी बात निकलती है कि फला फला भाई ने या हमारी बहन ने या हमारे दोस्त ने ये बात बहुत अच्छी जो है पॉइंट लिखा है। तो उसी पॉइंट से फिर आगे विचार निकलते चले जाते हैं। क्योंकि दोस्तों मैं हमेशा से जातियों के ख़िलाफ़ रहा, क्योंकि हमारे बाबा दादा हमारे पिताजी भी जाति और धर्म की लड़ाई के ख़िलाफ़ रहे बहुत ज़्यादा। वो समाज में सबको एक उसमें देखते आए हैं और उन्होंने कहा है एक दूसरे की मदद के बिना काम नहीं चलता। मेरे तन पे जो ये शर्ट है बेशक ये पुरानी है, लेकिन पहले पहले ये कपड़ा कहाँ से मटेरियल बना, फैक्ट्री में किन किन के हाथ में को निकला होगा, कब ये आके कैसे कहाँ बिका, दुकान पे कौन इसे ख़रीद के लाया, किसने ये बनवाई, कब कौन पहन रहा है। तो दोस्तों ये चीज़ बहुत गौर करने की है। आप जो फल काटते हैं, किसने पौधा लगाया, किसने पेड़ को सिंचा, ज़मीन किसकी थी, किसकी ट्यूबवेल का पानी आ रहा था, किसने फिर पेड़ों की रखवाली करी, किसने फिर पेड़ पे से तोड़ा, किसकी ठेली पर आया, कहाँ से कहाँ बिका, किसने ख़रीदा, आपके घर कौन लेकर आया, आपने कैसे खाया। तो ये चीज़ें बहुत गौर करने की हैं समाज में। अपने दिमाग को बहुत सेंटर में रखने की ज़रूरत है, और नहीं तो आने वाला समय ऐसा आ रहा है, महंगाई का तो आ ही रहा है, लेकिन जो ये धर्म की और जाति की लड़ाई है ये बिल्कुल समाज को बर्बाद करने पर उतारू है। इससे बचो, अन्यथा ऐसा हो जाएगा कि जो आपके और जो हमारे बच्चे हैं इनका जीवन बहुत ज़्यादा कठिन हो जाएगा। क्योंकि ये बात गौर करने की है, शहर कभी नहीं थे, गांव पैदा हुए, गाँवों से ही फिर धीरे धीरे जो गांव में तरक्की करते चले गए, उन्होंने जाके कहीं रोड पे अपने शहर कस्बे, गांव से कस्बा बना और कस्बे से फिर धीरे धीरे शहर बनते चले गए। तो इसी तरह से फिर ये डिजिटल वाला चक्कर चला, जबकि है कुछ नहीं, सारा मन का वहम है। संस्कार गांव में मिल जाएंगे और संस्कार आपको शहर में मिल जाएंगे। तो दोस्तों बिजली जो है चली गई है, कट हो गया है बिजली का, अब शायद काफ़ी देर बिजली भगी रहे। तो अपना चलते हैं, खाना वाना खा के आते हैं। वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद, जुड़े रहिए, जो भी आपके विचार हो ज़रूर दें, सब्सक्राइब भी करते रहिए।